आज के इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से हम लोग बिहार पुलिस जो आपका री एग्जाम इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट के लिए अगस्त महीना में शुरू हो रहा है, इसके लिए हम लोग ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी रोशन आनंद सर के सेलेक्टेड प्रैक्टिस सेट के प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। और आज का जो यह क्लास है आपका प्रैक्टिस सेट नंबर छः है। और देखिए छब्बीस छः दो हज़ार चौबीस को जो टेस्ट नंबर छः हुआ था बिहार पुलिस के लिए, हम लोग सारे हंड्रेड के हंड्रेड प्रश्नों को इस प्रैक्टिस सेट के सॉल्यूशन में सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आइए ज़्यादा समय व्यर्थ न करते हुए आज के इस Bihar police practice set number छः के प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। लेकिन प्रश्न सॉल्व करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल घंटी को जरूर आप सभी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कोई भी क्लास बिहार पुलिस से संबंधित इस चैनल पर लाया जाए तो यूट्यूब के माध्यम से वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक प्राप्त हो। पहला प्रश्न है आपका, परिदर्शी यानी कि पेरिस्कोप में दो समतल दर्पण एक दूसरे से कितने कोण पर स्थित होते हैं? बताइए पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, जो लोग भी लगाए हैं 45 डिग्री कोण पर, बिल्कुल आपके पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, दूसरा प्रश्न है, जब दो भिन्न भिन्न धातुओं के जोड़ से होकर धारा प्रवाहित होती है तब जंक्शन पर या तो ऊष्मा का उत्पादन होता है या अवशोषण होता है। किसी जंक्शन से होकर यदि एक दिशा में धारा के बहने से ऊष्मा का उत्पादन होता है तो दूसरी दिशा में धारा के बहने पर उसी जंक्शन पर ऊष्मा का अवशोषण होता है। इस प्रभाव को क्या कहा जाता है? मतलब आपसे प्रभाव का परिभाषा देकर के उसका नाम पूछ लिया गया है। तो ध्यान रखिएगा पेल्टियर प्रभाव कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी में आपके दो नंबर प्रश्न का सही जवाब दिया गया। ठीक है, आगे देखिए, अतिचालकता की खोज कब की गई थी? तो अतिचालकता की खोज ध्यान रखिएगा 1911 ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन नंबर बी आपके तीन नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, यहीं पर ध्यान रखिएगा नीदरलैंड के वैज्ञानिक थे। अगला प्रश्न है तीन नंबर, अतिचालकता की खोज कब की गई थी? तो ध्यान रखिएगा नीदरलैंड के प्रमुख भौतिक शास्त्री केमरलिंग उन्स के द्वारा सन 1911 ईस्वी में अतिचालकता की खोज किया गया था, जो आपके ऑप्शन नंबर बी में इस प्रश्न का सही जवाब दिया गया। ठीक है, चौथा प्रश्न है, मेसर के संबंध में सत्य कथन का चयन करना है। तो सत्य कथन की अगर बात किया जाए तो मेसर में सूक्ष्म तरंगे उत्पन्न होती है, बिल्कुल ऑप्शन सी हो जाएगा चौथे नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है पांच नंबर, सूर्य से प्रति सेकंड कितनी ऊर्जा निकलती है? तो सूर्य से प्रति सेकंड ध्यान रखिएगा तीन पॉइंट आठ छह गुणे दस के पावर छब्बीस जूल ऊर्जा निकलती है। ऑप्शन डी में आपके पांच नंबर प्रश्न का सही जवाब दिया गया। ठीक है, छठवां नंबर प्रश्न है, हमारा कान कोई ध्वनि सुनता है तो उसका प्रभाव हमारे मस्तिष्क पर कितने समय तक रहता है?
देखिए जो मस्तिष्क पर प्रभाव रहता है ना, ध्यान रखिएगा 0.1 सेकेंड। ऑप्शन बी आपके 6 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। सातवां नंबर प्रश्न है, जल का घनत्व तो सर्वाधिक होता है, तो सर्वाधिक अगर आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा 4 डिग्री सेल्सियस, जो आपके ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। यहीं पर ध्यान रखिएगा, अगर आपसे जल का क्वथनांक पूछे तो ध्यान रखिएगा 100 डिग्री सेल्सियस, और आपसे हिमांक पूछ ले, हिमांक पूछ ले तो 0 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। सात का सही जवाब ऑप्शन बी होगा, ध्यान रखिएगा। आठवां नंबर प्रश्न है, बियाफो हिमनद स्थित है, तो बियाफो जो हिमनद हो जाएगा ध्यान रखिएगा काराकोरम में स्थित है। ऑप्शन डी में आपके 8 नंबर प्रश्न का सही जवाब दिया गया है। 9 नंबर प्रश्न है, नंदा झील अवस्थित है, तो नंदा झील जो अवस्थित हो जाएगा ध्यान रखिएगा गोवा में। ऑप्शन डी आपके 9 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 10 नंबर, सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है। ध्यान रखिएगा हिंडाल्को किस राज्य में है, तो ध्यान रखिएगा हिंडाल्को जो हो जाएगा आपका उत्तर प्रदेश में हो जाएगा। बालको यानी कि 2 नंबर का सही मेल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़ से। नालको की बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा उड़ीसा यानी कि 3 का मेल ए से हो जाएगा, और मालको की बात करें तो तमिलनाडु यानी कि सी से मेल हो जाएगा। ऑप्शन सी को देखिए, 1 का बी, 2 का डी, 3 का ए, 4 का सी। ऑप्शन सी आपके 10 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 11 नंबर, भारतीय सुनामी अग्रिम चेतावनी केंद्र ITEWC, ध्यान रखिएगा यहां पर किस वर्ष से कार्य कर रहा है, किस वर्ष से कार्य कर रहा है इस प्रश्न में आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा वर्ष 2007 से। ऑप्शन बी आपके 7 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है आपका 12 नंबर, सप्तऋषि किस नक्षत्र मंडल का भाग है? तो सप्तऋषि का अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा बिग बियर यानी कि अरसा मेयर और बिग डिपर यानी तीनों का हो जाएगा उपयुक्त डी आपके 12 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 13 नंबर प्रश्न है, समताप मंडल के संबंध में सत्य कथन का चयन करना है, तो समताप मंडल के संबंध में सही कथन ध्यान रखिएगा, इनमें मौसमी घटनाओं का क्या होता है, अभाव होता है, यही क्या है सत्य कथन है, इस बात को ध्यान रखिएगा। मौसमी घटनाएं क्षोभ मंडल में घटित होती है, ठीक है। ऑप्शन ए आपके यानी कि 13 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। 14 नंबर प्रश्न है, दक्षिण पूर्व एशिया आदि मानव द्वारा सर्वप्रथम की गई वृक्षों की कृषि किस नाम से जानी जाती है? तो बेजी कल्चर, ऑप्शन सी आपके 14 का सही जवाब हो जाएगा। 15 नंबर प्रश्न है, मीनाम का मैदान किस देश में अवस्थित है? तो यह जो मैदान हो जाएगा ध्यान रखिएगा इंपोर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी ध्यान रखिएगा थाईलैंड में हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए 16 नंबर प्रश्न है, बिहार का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला पूछा गया है, तो शेखपुरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि ए आपके 16 नंबर प्रश्न का सही जवाब। वही अगर ज्यादा पूछा जाता तो पटना हो जाता, ठीक है। 17 नंबर प्रश्न है, बिहार में गंगा की उत्तरी सहायक नदियों में सबसे लंबी सहायक नदी कौन से? तो सबसे लंबी सहायक नदी हो जाएगी ध्यान रखिएगा बूढ़ी गंडक। ऑप्शन डी आपके 17 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 18 नंबर प्रश्न है, भारत में आर्थिक नियोजन की पहली रूपरेखा का प्रस्ताव की, किसने दिया था? तो पहली रूपरेखा का प्रस्ताव आप सभी याद कीजिए यानी कि एम विश्वेश्वरैया ने दिया था। ऑप्शन नंबर डी आपके 18 का सही जवाब होगा, ठीक है।
उन्नीस नंबर प्रश्न है, किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत के समय केंद्र में वित्त मंत्री कौन थे? तो देखिए अगर बात किया जाए तो इसके शुरुआत उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ है और इस समय भारत के जो वित्त मंत्री थे, ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए यशवंत सिन्हा थे, ठीक है। अगला प्रश्न है बीस नंबर, निम्न में कौन असत्य है? तो ध्यान रखिएगा जब आप बीस नंबर प्रश्न को सॉल्व कीजिएगा तो देखिए GDP fact factor cost equal आपका क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा जीएनपी मार्केट प्राइस, और देखिए ये प्लस नहीं, परोक्ष कर जो होता है प्लस नहीं होता है, घटता है, तो यहाँ माइनस होना चाहिए लेकिन प्लस दिया गया है और यहाँ पर होना क्या चाहिए, माइनस होना चाहिए, ठीक है, घटता है, तो ऑप्शन बी आपका असत्य दिया गया है। इक्कीस नंबर प्रश्न है, भारत के मूल्य कटौती की दर का निर्धारण करता है, तो मूल्य की कटौती के दर का निर्धारण जो करता है ध्यान रखिएगा यानी कि केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। ऑप्शन सी आपके इक्कीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। बाईस नंबर प्रश्न है, किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य समाजवादी समाज की स्थापना करना था? समाजवादी समाज की स्थापना आप सभी ध्यान रखिएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो आपके ऑप्शन नंबर डी में दिया गया, ठीक है। और यहीं पर ध्यान रखिएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। चलिए तेईस नंबर प्रश्न है, किसके फॉर्मूले के आधार पर स्वतंत्रता के बाद पहली बार उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में वैज्ञानिक तरीके से गरीबी रेखा का निर्धारण किया गया, जिसमें नेशनल सैंपल सर्वे एनएसएस के उपभोग खर्च आंकड़ों का इस्तेमाल किया गया। बताइए तेईस नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा नीलकांत डांडेकर एवं बीएम रथ, ऑप्शन बी आपके तेईस नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक। अगला प्रश्न है आपका चौबीस नंबर, प्रिंट मीडिया के लिए विदेशी निवेश की सीमा आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा इसकी सीमा हो जाएगा छब्बीस प्रतिशत, ठीक है। पच्चीस नंबर प्रश्न है, एसबीआई का विज्ञापन पंक्ति है, तो विज्ञापन जो पंक्ति हो जाएगा ध्यान रखिएगा with you all the way, option C में दिया गया है पच्चीस का सही जवाब, ठीक है। आगे देखिए अगला प्रश्न है आपका यानी कि छब्बीस नंबर जो प्रश्न है, उस विदेशी पत्रकार का नाम क्या था जिसने धरसना साल्ट वर्क्स पर सत्याग्रह के बारे में समाचार दिया था? बताइए क्या नाम था? तो ध्यान रखिएगा वेव मिलर। क्या था? वेव मिलर। छब्बीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नमक सत्याग्रह के समय यानी कि पत्रकार पूछा जा रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका सत्ताईस नंबर, पाकिस्तान दिवस कब मनाया जाता है? काफी इजी प्रश्न है, बता सकते हैं तेईस मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को। ऑप्शन नंबर यानी कि बी आपके सत्ताईस नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए आप लोग अट्ठाईस नंबर प्रश्न को। अगला प्रश्न है, मुगल सम्राट फर्रुखसियार से विशेष व्यापारिक सुविधा प्राप्त करने वाले विशिष्ट मंडल का मुखिया था। विशिष्ट मंडल का मुखिया जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा जॉन सूरमन था। ऑप्शन ए में दिया गया है अट्ठाईस का सही जवाब, ठीक है।
आगे देखिए आपका 29 नंबर जो प्रश्न है, सहायक संधि व्यवस्था को स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय देशी शासक कौन था? तो प्रथम भारतीय देशी शासक का नाम पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा हैदराबाद के निजाम। ऑप्शन नंबर डी आपके 29 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है 30 नंबर, उत्तर वैदिक काल में अपने पुत्र को शिक्षित कर व्यक्ति किस ऋण से मुक्त हो जाता था? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ऑप्शन बी आपके 30 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ऋण यानी कि ऋषि ऋण, ठीक है। 31 नंबर प्रश्न है, अशोक के बृहद शिलालेखों की कुल संख्या कितनी थी? तो बृहद शिलालेखों की कुल संख्या आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा 14 थी, ठीक है। चलिए आगे देखिए 32 नंबर प्रश्न है आपका, तारीख ए रसीदी की रचना किसने की थी? तो तारीख ए रसीदी की रचना आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा मिर्जा हैदर दुगलत ने किया था। ऑप्शन सी आपके 32 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 33 नंबर प्रश्न है, अकबर ने सूर्य नमस्कार सीखा था, बताइए किससे सीखा था? तो ध्यान रखिएगा 33 का सही जवाब जो लोग भी ऑप्शन सी लगाए हैं यानी कि मेहरजी राणा और दस्तूर जी राणा से, ऑप्शन सी में दिया गया है 33 नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। आगे देखिए 34 नंबर प्रश्न है, गंडक नदी का उल्लेख किस ब्राह्मण ग्रंथ में हुआ है? गंडक नदी का उल्लेख किस ब्राह्मण ग्रंथ में हुआ है? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ, ठीक है। ऑप्शन ए में 34 नंबर प्रश्न का सही जवाब दिया गया, ठीक है। 35 नंबर प्रश्न है, बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो ध्यान रखिएगा Mazharul Haq. Option number A आपके 35 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा बिहार में यह आंदोलन 16 दिसंबर ध्यान रखिएगा 1916 से शुरू हुआ था, ठीक है। ऑप्शन ए आपके 35 नंबर प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे देखिए 36 से लेकर के कुछ आगे जो प्रश्न है आपके मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश के हैं, जैसा आपके बिहार पुलिस में प्रश्न मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश से पूछा जाता है, ठीक है। मैथ रीजनिंग के जो प्रश्न होते हैं इन सभी का सॉल्यूशन यानी कि डिस्कशन आपको pdf फॉर्मेट में टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दिया जाता है। तो आइए हम लोग यहाँ पर सभी प्रश्नों का आंसर देख लेते हैं, लेकिन एक बार आप लोग जा करके जरूर टेलीग्राम से इसके डिस्कशन को देख लीजिएगा, ठीक है। 36 का सही जवाब की अगर मैं बात करूं तो अगर आप सॉल्व किए होंगे तो आया होगा यानी कि 2,45,600 रुपया। ऑप्शन सी आया है, बिल्कुल आपका प्रश्न का सही जवाब है। सैंतीस नंबर प्रश्न के लिए अगर आपका सही जवाब ऑप्शन ए आया है 81, बिल्कुल सही है, ठीक है। 38 नंबर प्रश्न के लिए अगर आपका सही जवाब ऑप्शन डी आया है यानी कि ध्यान रखिएगा यानी कि पच्चीस हजार आठ सौ चौंतीस पॉइंट एट एट आया है, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। वही उनतालीस नंबर प्रश्न की बात करूं तो 100 तक की सभी विषम संख्याओं का औसत पूछा गया है, तो उनतालीस के लिए सही जवाब 50.5 आ जाएगा, ऑप्शन ए।
आगे प्रश्न है चालीस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा अधिकतम है? अधिकतम आपसे पूछा गया है, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा, हालांकि आपको सबका सॉल्यूशन टेलीग्राम पर प्राप्त मतलब मिल जाएगा, आप सभी को देख लीजिएगा वहां से एक बार। सी आएगा इस प्रश्न का सही जवाब, इकतालीस का सही जवाब ऑप्शन ए आ जाएगा, ठीक है। आगे की बात करूं मैं बयालीस नंबर प्रश्न के लिए, तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका ऑप्शन बी आ जाएगा एक सौ तैंतीस। और तैंतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी आ जाएगा बारह, ठीक है। और आगे देख लीजिए चौवालीस नंबर प्रश्न का जो सही जवाब आएगा ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है, नौ आ जाएगा। और पैंतालीस नंबर प्रश्न की सही जवाब की बात करूं तो सात बटा यानी कि दो बटा सात आ जाएगा, ऑप्शन डी में दिया गया, ठीक है। प्रश्न है छियालीस नंबर, लेनिन बोल्शेविक क्रांति से पहले किस देश में निर्वासित जीवन व्यतीत कर रहा था? देखिए बोल्शेविक क्रांति का नेता तो सबसे पहले याद रखिएगा लेनिन था। हुआ कब था यह क्रांति? तो 1917 में हुआ था। और कहाँ था? तो ध्यान रखिएगा, मतलब क्रांति से पहले कहाँ था? तो स्विट्जरलैंड में था। ऑप्शन बी आपके छियालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, ब्रेस्टली-टोस्कस की संधि किन दो देशों के बीच हुई थी? तो यह जो संधि हुआ था सैंतालीस नंबर प्रश्न के लिए ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन डी यानी कि रूस और जर्मनी के बीच, ठीक है। किस अनुच्छेद के तहत उनचास नंबर जो प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत 6 से 14 वर्ष की आयु तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपबंध है? बताइए। तो यह जो उपबंध है ध्यान रखिएगा, काफी बार इस प्रश्न को हम सॉल्व करवाए हैं। ऑप्शन ए अनुच्छेद 21 का ए, ठीक है। 50 नंबर प्रश्न है, अनुच्छेद 25 के तहत हिंदू शब्द में शामिल नहीं है, बताइए कौन सा शामिल नहीं है? तो नहीं पूछा गया है, ईसाई ध्यान रखिएगा, बाकी सिख जैन बौद्ध आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएंगे, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर उनचास के बाद सॉरी पचास के बाद आपका 51 यानी कि इक्यावन नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान के आदर से संबंधित प्रावधान किस अनुच्छेद में किए गए हैं? किस अनुच्छेद में किए गए हैं? देखिए अनुच्छेद पूछा गया है आपसे, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर ए को अनुच्छेद इक्यावन का क, ठीक है। बावन नंबर प्रश्न है, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति के तहत सजा की प्रवृत्ति को बदलना जैसे मृत्युदंड को कठोर कारावास में परिवर्तित करना किसके अंतर्गत आता है? देखिए यह जो अंतर्गत आता है ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, बावन का सही जवाब लघुकरण, ठीक है, जबकि क्षमादान की शक्ति अनुच्छेद बहत्तर के तहत आता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे देखिए तिरपन नंबर प्रश्न है, किस वर्ष पूर्वोत्तर परिषद में अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर में संशोधन न कर सिक्किम को आठवें सदस्य के तौर पर शामिल किया गया? किस वर्ष? तो वर्ष पूछा गया है, ध्यान रखिएगा वर्ष 2002, ऑप्शन सी आपके तिरपन नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है आपका चौवन नंबर, ध्यान रखिएगा चौवन नंबर जो प्रश्न है, यदि राष्ट्रपति राजस्व वितरण से संबंधित कोई आदेश जारी करता है तो ध्यान रखिएगा इसके लिए उसे यथाशीघ्र संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखा जाएगा। ऑप्शन ए आपके चौवन नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। पचपन नंबर प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग के द्वारा प्रतिवर्ष अपना प्रतिवेदन किसे सौंपा जाता है? प्रतिवर्ष किसे सौंपा जाता है आपसे प्रश्न पूछा गया है।
तो ध्यान रखिएगा पचपन का सही जवाब ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बी। बी को ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ठीक है, राष्ट्रपति के पास। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के चयन समिति में निम्न में से कौन शामिल नहीं होते हैं? कौन शामिल नहीं होता है, नहीं पूछा गया है। देखिए प्रधानमंत्री शामिल होते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष भी, दोनों सदनों के विपक्षी नेता भी, बाकी राष्ट्रपति शामिल नहीं होते हैं। ऑप्शन ए आपके छप्पन का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए संतावन नंबर प्रश्न है, वोट डालने की उम्र 21 से घटाकर 18 वर्ष किया गया, किस वर्ष प्रभावी हुआ? किस वर्ष प्रभावी हुआ? तो 28 मार्च उन्नीस सौ नवासी से, ठीक है। ऑप्शन सी आपके संतावन का सही जवाब हो जाएगा। अगर आपसे संविधान संशोधन पूछे तो इकसठवां संविधान संशोधन आप सभी ध्यान रखिएगा। अंठावन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द देशज नहीं है? देशज कौन सा नहीं है आपसे पूछा गया है। देखिए डिबरी देशज है, पगड़ी भी देशज है, डोर भी देशज है, बाकी पुष्कर देशज नहीं है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी। उनसठ नंबर प्रश्न है, बांझे खिलना मुहावरे का सही अर्थ बताइए। उनसठ का सही जवाब क्या होगा? हिंदी से संबंधित प्रश्न है, ध्यान रखिएगा अत्यंत प्रसन्न होना, ऑप्शन बी आपके उनसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। साठ नंबर प्रश्न है, चारपाई पर भाई साहब बैठे हैं, इस वाक्य में चारपाई शब्द में कौन सा कारक है? तो चारपाई में अधिकरण कारक हो जाएगा। हमेशा कारक से कारक और उनके विभक्ति से प्रश्न पूछा जाता है, याद कर लीजिएगा एक बार कारक को, ठीक है। डिस्कशन भी मिल जाएगा, वहां से भी आप सभी लोग याद कर लीजिए। इकसठ नंबर प्रश्न है, चिड़िया का बहुवचन रूप, यह बिहार पुलिस में पूछा भी गया है यह प्रश्न, ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए चिड़िया हो जाएगा, ठीक है। बासठ नंबर प्रश्न है, अविकारी शब्द होते हैं, तो अविकारी जो शब्द होते हैं ध्यान रखिएगा यानी कि अवयव होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए, लंबोदर किस प्रकार का शब्द है? तो लंबोदर की अगर मैं बात करूं तो योग ऋण हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चौसठ नंबर प्रश्न है, सन्मार्ग का सही संधि विच्छेद आपसे पूछा गया है, तो देखिए इसका सही संधि विच्छेद हो जाएगा सत धन मार्ग, ऑप्शन ए में दिया गया है चौसठ का सही जवाब। अगला प्रश्न है पैंसठ नंबर, निम्नलिखित में कौन सा बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है? बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है तो प्रतिदिन नहीं है, ध्यान रखिएगा। बाकी नीलकंठ, गिरिधर और लंबोदर सभी बहुव्रीहि समास के उदाहरण हो जाएंगे, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रतिदिन में कौन सा समास है तो अव्ययी भाव समास है, ध्यान रखिएगा। छियासठ नंबर प्रश्न है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है? अशुद्ध कौन सा है? तो देखिए अशुद्ध जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को हो जाएगा, ठीक है। हिंदी का प्रश्न है, मिला लीजिए आप सभी लोग।
चलिए आगे देखिए, रीजनिंग के प्रश्न दिए गए हैं और आप सभी को मैं बार बार बताता हूं कि रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश के प्रश्न का डिस्कशन आपको pdf में मिलता है, लेकिन यहां पर आपको आंसर मिला करके अपना मार्क्स बताना पड़ता है कि आपको प्रत्येक सेट कितना मार्क्स आ पा रहा है, ठीक है। चलिए तो सड़सठ का सही जवाब ऑप्शन ए जो लोग भी लगाए हैं बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। अड़सठ नंबर प्रश्न को अगर आप सॉल्व किए होंगे तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है। सारे रीजनिंग के इजी प्रश्न दिए गए हैं। उनहत्तर का सही जवाब आपका ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है, जीटी। सत्तर का सही जवाब क्या आ जाएगा तो देख लीजिए यहाँ पर सत्तर का सही जवाब ऑप्शन सी जो लोग भी लगाए हैं बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए, सूची एक को सूची दो के साथ मेल करना है और सही उत्तर का चयन करना है, ठीक है। इकहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब अगर देखा जाए तो मुख्य क्वांटम संख्या यानी कि एन किसके बराबर होते हैं, तो ध्यान रखिएगा यानी कि इसका मेल सी से हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन का ऊर्जा स्तर यानी कि एक का मेल हो जाएगा आपके सी से, ठीक है, ध्यान रखिएगा। वही बात किया जाए यानी कि दिग्वंशी क्वांटम संख्या, तो ध्यान रखिएगा डी से इसका मेल हो जाएगा इलेक्ट्रॉन का उपकोक से, ठीक है, यानी कि दो का डी। और तीन का देखिएगा चुंबकीय क्वांटम संख्या, तो बी यानी कि इलेक्ट्रॉन का कक्षक से हो जाएगा, ठीक है। और आपका जो चार जो है चक्रण क्वांटम संख्या, इसका मेल ऑप्शन ए से हो जाएगा इलेक्ट्रॉन का चक्रण से, यानी कि चार का ए से मेल हो जाएगा। तो ऑप्शन बी में आपका मेल सही दिया गया है कूट के माध्यम से, ठीक है। चलिए आगे देखिए, बहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी किरणें फोटोग्राफी प्लेट को प्रभावित करती है तथा जिंक सल्फाइड या बेरियम सल यानी कि प्लेटिनोसाइनाइट में क्या है स्फुरदीप्त उत्पन्न नहीं करती है? बताइए बहत्तर का सही जवाब, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी गामा किरणें, ठीक है। तिहत्तर नंबर जो प्रश्न है, किसी द्रव में गैस की विलेयता और ताप का क्या संबंध है? गैस की विलेयता और ताप का संबंध की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन बी हो जाएगा तिहत्तर का सही जवाब। आगे देखिए चौहत्तर नंबर प्रश्न है आपका, निम्न में कौन सा कथन सोडियम धातु के संबंध में असत्य है? गलत कौन सा है आपसे प्रश्न पूछा गया है। देखिए यह बेंजीन तथा ईथर में अविलय होते हैं, यही गलत है। बाकी ए बी और डी वाला ऑप्शन क्या है चौहत्तर नंबर प्रश्न के लिए सही है। पचहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न में किसका प्रयोग भट्ठों में स्तर लगाने के रूप में किया जाता है? बताइए पचहत्तर का सही जवाब, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड ऑप्शन ए आपके पचहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। छिहत्तर नंबर प्रश्न है, चांदी की चम्मच से अंडा खाना वर्जित क्यों होता है? तो देखिए चांदी की चम्मच से अंडे को खाना वर्जित है इसलिए क्योंकि वह प्रतिक्रिया करके नष्ट हो जाती है, यानी कि काला हो जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
आगे देखिए आपका सतहत्तर नंबर प्रश्न है, द्रवित ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन का मिश्रण कहलाता है। तो यह जो मिश्रण कहलाता है ध्यान रखिएगा एलपीजी यानी कि एलपीजी गैस कहलाता है। अठहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न में कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? तो रासायनिक उर्वरक जो नहीं होगा ध्यान रखिएगा आप लोग यानी कि सोडियम सल्फेट ऑप्शन बी। उनासी नंबर प्रश्न है, टेरामाइसिन नामक प्रतिजैविक को किस जीवाणु से प्राप्त किया जाता है? तो जिस जीवाणु से प्राप्त किया जाता है ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर सी को स्ट्रेप्टोमाइसेस रिमोसम, ठीक है, ऑप्शन सी में आपके उनासी नंबर प्रश्न का सही जवाब दिया गया है। अस्सी से सात से आठ प्रश्न आपके सेलेक्टेड इंग्लिश से मिलेंगे, तो आइए हम लोग इन प्रश्नों का भी आंसर देख लेते हैं, ठीक है। अस्सी नंबर प्रश्न का फुल डिस्कशन आपको pdf में मिल जाएगा, टेलीग्राम पर मैं बार बार बताता हूं। देखिए अस्सी का सही जवाब जो लोग भी ऑप्शन नंबर ध्यान रखिएगा डी को लगा है, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न है आपका पार्टियोल और टोटल लॉस ऑफ मनी, तो इसका सही जवाब ऑप्शन डी अमनेसिया हो जाएगा, ठीक है। इक्यासी का सही जवाब अगर आप ऑप्शन नंबर डी को लगाए हैं तो बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। आगे देखिए बिरासी नंबर प्रश्न के लिए अगर आप सही उत्तर ऑप्शन ए को सिलेक्ट किए हैं, ए को, तो बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए चूज द मोस्ट अप्रोप्रिएट आपसे पूछा गया है साइनोनियम, तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर अगर आप सी लगा है हेल्पफुल, बिल्कुल आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। पचासी नंबर प्रश्न के लिए अगर आप सही जवाब ऑप्शन डी लगा है, बिल्कुल आपके पचासी का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। छियासी नंबर के लिए फिल इन द ब्लैंक्स देकर के आपसे प्रश्न पूछा गया है, ध्यान रखिएगा प्रश्न को एक बार pdf में जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो छियासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर ध्यान रखिएगा बी आ जाएगा और सतासी नंबर प्रश्न का भी सही जवाब ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है। चलिए अठासी नंबर प्रश्न को देखिए, ही jumped dash the river, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग अठासी का सही जवाब ऑप्शन बी इनटू लगेगा, ठीक है, ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा। नवासी नंबर प्रश्न है, मेलेकोफिलस शब्द इंगित करता है, किसको इंगित करता है? तो ध्यान रखिएगा यह जो शब्द इंगित करता है ऑप्शन बी घोंघे के द्वारा परागण को, ठीक है। नब्बे नंबर प्रश्न है, कार्बन डाइऑक्साइड रुधिर प्लाज्मा में घुलकर कार्बो यानी कि कार्बोनिक अम्ल बनाती है, कार्बोनिक अम्ल के रूप में CO2 का लगभग कितना प्रतिशत परिवहन होता है? तो परिवहन देकर के प्रश्न पूछा गया है, सात प्रतिशत मात्र होता है जो आपके ऑप्शन सी में दिया गया है, ठीक है। इक्यानवे नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसे समानता यानी कि पॉन्ड सिल्क कहा जाता है? तो पॉन्ड सिल्क जो कहा जाता है ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा स्पाइरोगाइरा को कहा जाता है, ठीक है। बानवे नंबर प्रश्न है, सबसे छोटा फूलों वाला पौधा कौन सा है? तो फूलों वाला पौधा आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा बोल्फिया हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए तिरानवे नंबर जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस विकल्प का अर्थ प्राकृतिक या कृत्रिम रूप से जंगलों का पुनः स्थापना है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब जो ऑप्शन सी लगा है, बिल्कुल आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा रोफोरेस्टोशन, ठीक है, ऑप्शन सी।
चौरानवे नंबर प्रश्न है, खीस क्या है? खीस क्या है? देखिए खीस जो हो जाएगा ध्यान रखिए मादा के बच्चा देने के बाद दूध पहला रूप, ऑप्शन ए आपके चौरानवे का सही जवाब होगा। ठीक है, पंचानवे नंबर प्रश्न है, कुफरी चमत्कार किस फसल की प्रमुख प्रजाति है? तो यह जो प्रजाति हो जाएगा ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन ए यानी कि आलू की। छियानवे नंबर प्रश्न है, विश्व मौसम दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मौसम दिवस की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा 23 मार्च को मनाया जाता है। संतानवे नंबर प्रश्न है, 2023 की वर्चुनर ग्लोबल 500 सूची में भारतीय कंपनी इंडियन ऑयल को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो करंट अफेयर से सिलेक्टेड प्रश्न है, ध्यान रखिएगा संतानवे का सही जवाब यानी कि चौरानवेवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, चलिए अंठानवे नंबर प्रश्न है आपका, नेपाल में वर्तमान राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो ध्यान रखिएगा रामचंद्र पौडेल, ऑप्शन ए आपके अंठानवे का सही जवाब होगा। विश्व बैंक के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो अजय बंगा को बनाया गया है, ऑप्शन ए आपके निन्यानवे नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। और प्रैक्टिस सेट नंबर छह का जो आपका लास्ट प्रश्न है हंड्रेड नंबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की कि चंद्रमा पर जिस जगह विक्रम लैंडर उतरा उसे क्या कहा जाएगा? तो उसे जो कहा जाएगा option A Shiv Shakti point, option A आपके हंड्रेड नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, तो आज के इस प्रैक्टिस सेट का जो हम लोगों का हंड्रेड प्रश्न था कंप्लीट हुआ। आप सभी को जरूर अपना अपना मार्क्स कमेंट करके बताना है कि आपका प्रैक्टिस सेट नंबर छह में मार्क्स कितना गया है। ठीक है, चलिए तो आपको सेशन कैसा लगा जरूर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर नए हैं, चाहते हैं डेली ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी रोशन सर के सिलेक्टेड प्रश्नों का जो प्रैक्टिस सेट है उसे सॉल्व करना, जिससे आपका सिलेक्शन बिहार पुलिस में इस बार हो जाए, जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर इस सेशन को कीजिएगा। ठीक है, चलिए तो आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।